इस वीडियो में हम बताएं कि आपको बाथरूम का आप जो ड्रेन सिस्टम होता है वो कैसे देंगे जैसे कि आपको पता चल जाए कि इसका पानी इस साइड में जाना है ठीक है तो आप क्या करेंगे जैसे कि यह हमारा कमबोड है ठीक है और यह हमारा फ्लो ट्रैप है और यहां पर हमारा यह स्वावर है ठीक है यह जो है यह स्वावर और यह है बेसिन ठीक है अब बेसिन जो है इस दिवाल से एक फिट शहेंची पर बेसिन का सेंटर है और एक फिट शहेंची इसका आउटर है यह बेसिन लगा हुआ हुआ है यानि 32 नहीं 24 इस तीन फीट करीबन हो रहा है एक फिट चाहिंची ठीक है तो तीन फीट का ये बेसिन लगा हुआ है ठीक है अब और यह जो हमारा कमबोड बैठा हुआ है ये 22 इंची पे इस दिवाल से 22 इंची पे इसका center है ठीक है अब यह हमारा फो जो floor है same है इसमें कोई भी partition वाल नहीं है तो इसका पानी का drainage system कैसे रहेगा आप क्या करेंगे इस दिवाल से 6 इंची छोड़े हम एक 4 इंची का pipe 4 इंची pipe से कम हम नहीं रखेंगे क्योंकि जो यह पानी जाता है उसमें 4 इंची से कम रखना सही नहीं रहता है ठीक है pipe jam होने का खत्रा बना रहता है तो हम 4 इंची का pipe इस तरह से 6 इंची छोड़े के ऐसे लेके पूरा आंगे तक कर देंगे ठीक है यह आंगे तक 4 इंची का pipe लगा देंगे अब इसमें जो गमबोड के लिए हैं यहां प इसे करके आता है यहाँ पर लगाएगा इस लेवल तक का जो रहेगा इस ट्रेन से आउटलेट हो जाएगा और इसमें इतना पानी लगा रहेगा जिसके वज़े से बदबूर नहीं आएगी ठीक है और इसके बाद यह आगे आया और इसके बाद इस फ्लोर का यह जो ट्रेप है यहाँ पे आप निहानी ट्रेप लगा देंगे ठीक है निहानी ट्रेप कुछ इस तरह से होता है इस तरह से यहाँ पे निहानी ट्रेप लगा देंगे ठीक है इसको यहाँ पे लगा देंगे इसस इसे भी यही होगा कि इस लेवल तक पानी रहेगा जिससे बदू नहीं आएगा और यहां से यह चला जाएगा और यहां पी हम नहाने ट्रेप लगा देंगे ठीक है और इसके बद यह पानी आउटलेट हो जाएगा चार इंची कहां ठीक है इस तरह से प्लम्मिंग का किया जाए इस जगह के लेवल से इस जगह का लेवल कम से कम एक इंची डाउन रहेगा ठीक है यह माइनस में रहेगा और यह प्लस में रहेगा अगर यह आप एक इंची पकड़े है तो यहां पे माइनस एक इंची पकड़ना पड़ेगा लेवल तब इधर का भी पानी इसमें चला जाएगा ठीक है ध्यान ये देना होगा कि ये वाला हिस्सा आपका उचा रहे ये वाला डाउन रहे ठीक है तो जाके इसमें पानी आ जाएगा